तो के तान एक गाम्मा पूर आविए एक गाम्मा वैष्णों रहता अने पाणी वधवा लागिऊ पड़ोसी आविए वैष्णों पासे ने केवा लागिऊ कि चालो वैष्णों गामनी बाहर निकली जे ये पाणी वधी रहूँ छे तम्हें डूबी जशो पड़ोसी तो जता रहा पाणी वधवा लागिऊ बीजे माल पर चड़ी गया पाणी वधवा लागिऊ अगासी पर चड़ी गया हेलिकोप्टर आविऊ कोई नू दोलडू नाक्यू पकड़ी लो लोकोने काडी रहा ची अमें पाणी वधी रहूँ चे डूबी जशो वैष्णों तो कहें कि मने ठाकोर जी लेवा आवे तो जाओ बाकी तो न जो अने पाणी वधी गयू ने वैष्णों डूबी गयू चेल्ले सुधी प्रभुनी प्रतिक्षा करेली प्रभुनू नाम लिदेलू अले वैकुंट मा लई गया दूतो अने लाल पीडा वैष्णों थाए एक वार भगवान ने मलवादो पचे अमने वाद करूछू छेक सुधी राज होतो रहो एक वार बचावान आवया प्रभु ने दरबार मा उपस्थित करवा मा आवया वैष्णवने अने लाल पीडा थाए प्रभु ने कहे कि सू प्रभु छेक सुधी तमारी प्रतिक्षा करतो रहो एक वार पन मन बचावा आपना आवया आवा प्रभु एक वार नियुए त्रण त्रण वार तने बचाव आवयो एक वार पडोसी बनी नाव लईने आवयो और त्रीजी वार तो हेलिकॉप्टर लईने आवयो पन तुमने ना उड़की शक्यो, ये तारो वाँक चे मारो नहीं एम जरूरी न थी के प्रभु पीतांबर ने मोर पीच मुगट दारन करीने जावे ये कोई पन सुरूपे आवी शके उलखवानी आखो आपड़ी होवी जोई उलखवानी द्रश्टी आपड़ी इंदर होवी जोई और ए द्रश्टी भागवजी आपेश साक्षात प्रभुनी प्राप्ती करावी दे भागवजी और भागवजी न श्रमन करो इले साक्षात ठाकोर जी तमाने त्यां पदारे अतीरे आनंद भर्या आओ मारे रंगे शाम सुन्दिर वरे बैठाचो संबर अतीरे आनंद भर्या आओ मारे रंगे शाम सुन्दिर वरे बैठाचो संबर भागवजी न श्रमन करीन घरे जाओ विजा जी उसे सेवा मा बेव बेसो आकोर जी मंद मंद स्मित करता होई अन एज प्रभुस यांसन माती ठाड़ा जई तमारी गोध मावी न बिराजी जाए अने कहे कल तुने कथा में कहा सुनो मुकु सुना अने वैश्नव जे जे काले कथा में आजे सामड़ीने गया होई एक काले सवारे पोताना ठाकोर जीने समड़ावे अने प्रभुप्रसंद थाईने सामड़े तमें यह आओ तेरे एकलानती आओ ता तमारा गरे बिराजता ठाकोर जी तमारी पाचर पाचर आओ जीने महात्मे मा कहवाईओ कहा कि आप जब कथा शवन करने घर से निकलते हो तब अकेले नहीं आते पीचे पीचे प्रभू भी आपके आते हैं और कैसे आते हैं गौर यथा सुतवत सलाह जैसे गाए अपने बचडों को चाटती हुई उसके पीचे पीचे आती है वैसे ही आपके घर में विराजते प्रभू आपके पीछे पीछे आते और जब आप कथा में बैठते हो तब आपकी गोध में बैठकर प्रभू अपनी कथा सुना करते तो प्रभू प्रापती आप भागवत नी कथा करा कहे शेयर तेरे कहे वान तैशों आपने सर्वे साधड़ी दैशों सगपने तो शाबड़ी आगु साचों पाकी सर्वे दीसे छे काचों अतिरे आनंद भर्य अवो मारे अंगे शाम सुन्दिर्वर बैचाचो संगे भागवत जी तमने विया लोकिक द्रश्टी आप्षे अईया प्रभुनी लीलाओ मुश्रवन करीने जशों तो एज लीलाओ घरे ठाकुर्जी करी रहा होए वनुभोध शों आ बिजा कोई और भगवान नी कथा न थी दरे के ए रिते सामडवानू छे कि रोज जैनी हुँ सेवा करू छों एज ठाकुर्जी नी कथा यहां थे रही छे मारो लालन घरे तो केव नानकड़ो बनीने बैठो छे पनेज परमात्मा केवी केवी लीलाओ करें पोता ना भक्तों नी रक्षा करवा माटे क्यारे एक नर्सी बनी जाए क्यारे एक वामन बनी जाए क्यारे वरहा बनी जाए केवा केवा लीलाओ प्रभु करी रहा छे जो आ भिन भिन लीलाओ ना सुरूपों ने जोई प्रभु मा प्रेम मा अभिवृत्धी था तमारू नानू बालक होए स्कूल मा फैंसी ड्रेस कॉंपिटिशन होए अने तमे नाना बालक ने पोलिस नो ड्रेस बेडाओ कोई येन सी बनावे कोई येन संत बनावे अने आवा जुदा जुदा वेश दारण करेला पोताना बालक ने जुओ तो वधारे वालू लागे वधारे येना पर प्रेम आवे एम आपडाज लालन जी आपडे त्याँ एक दूधनी कटोरी पन फूक मारी मारी ने साथ गूट भर पीजे लाला अने साथ गूट भरी ने पीए छे ए नानकडो लालन केवी केवी लीलाओ करे अने लीलाओन उश्रवन करिये एतले आपड़ी सेवामा अभिरुची वधी जाए प्रभू सेवा यामबा कथा यामबा यस्या सकती दड़ा बवेत माप्रभुजी पन कए सेवा ने कथा एक बिजानी पूरक चे फर केटलो सेवामा भोगता भगवान चे अने भोग्या भक्त चे अने कथामा भोगता भक्त चे अने भोग्या भगवान चे कथामा आनंद भक्त ले चे अने सेवा मा आनंद प्रभु लेशुँँग पुष्टी मार्गनु हार्द प्रभुनु सुख एमाज वैश्णवनु आनंद बस आ वाक्य जो समझी जाए वैश्णव तो पुष्टी मार्गना सर्वे ग्रंथों नु सार आवीगर। प्रभुनु सुख एमाज वैश्णवनु आनंद मारो प्रभु राजी थयो के नहीं। अन प्रभुने राजी थता जोईने वैश्णवने रदैमा आनंद प्रकट थाए एज सिर्मोर आनंद शाए। भागवतनी कथा थी स्वें प्रभु पदाए। नंद ना कुबर तमे बहुरंग रसिया अमारे कारणे वालो प्रजर्मा वसिया। नंद ना कुबर तमे बहुरंग रसिया अमारे कारणे वालो प्रजर्मा वसिया। नंद ना कुबर तमे खरोना बडाई। मोटा थया छो मारुमा खड़ खाई। नंद ना कुबर तमे खरोना बडाई। मोटा थया छो मारुमा खड़ खाई। और तीरे आनंद भर्या आवो मारे रंगे। शान सुन्दिर वर बैका चो संगे। स्वयम प्रभु पधारते हैं। जो भागवत का शवन करते हैं। स्वयम प्रभु उसके वहां पधारते हैं। प्रभु बप्तति एक्षण पणालग नती रहता। भागवत नी शवन के वैष्णों को शिंगारते। महा प्रभुजी तो भागवत न घूड अर्थों ने प्रकट करवा माचेज पधार्या। श्री भागवत गूड好像 प्रकाशन परायेंदत। भागवत न शात प्रकार अर्थ महाप्रभु जी कर्या। सास्त्रे, सकंधे, प्रक्रणे, अध्याये, वाक्ये, पदेक्षरे, एकार्थ सक्तधा जानन अविरोधे नमुच्चते सास्त्रे, सकंधे, प्रक्रणे, अध्याये, वाक्ये, पदे और अक्षरे, अम सात प्रकारे महाप्रभुजी अर्थ करेशे भागवत भागवतनों पाँचमू फळ अभयत्त वाज़ मानसने सवती मोटो भय मृत्युनों भयश अन्य मृत्यु पर आपड़ी रीते आवे तो वाँधो न थी सांजनों समय होए ने कुर्सी पर बैठा होई दिमे दिमे मुजिक वाक्तु होए डिम लाइट होए अन्य जम लाइट ओफ थाए अम ओफ थे जी तो वाँधो न थी पर बिमार पड़िये हस्पिटल मा जव पड़े यातनाव सहन करवी प्रे यह उमृत्यु न थी जो इटल के मूल बात सवती बटो भय मानस में कोई होए तो पोतानों धार्यू न थवाए में जेवु विचारी उचेवु नई थाए तो आ तो छे न ये मानस में बवड़ाए तो रुके ताने के कन्या परणी न आवी अने परणी न आवी न पासी त्रण चार महिना पचे पी अरे गई तो आटली सुकाई केम गई तो तने कोई एहरान करे छे तने खावारू न थी आपता आउसरी सुकाई ने केम पातलू थाई गई ता के बाकी बद्धू ठीक छे मा पड़ा अमारा पती देवनू तो जेशे न ये विचारी विचारी ने सुकाई के कैयो तो के सवारे उठून के गरम पाणी मुक नहीं तो और उन घबराई जाऊने दोड़ती जाईने मुक तरत नहींने आवेने के चा मुक नहीं तो और उन सुकरी नाक्षेम बीक ने मारी मारू शरीरू पात्रण उठाई मा ये कहुँ के वू बहु गबरावन नहीं और साची सला तो मा जापे दिकरी मुक एक वार कईदे मोड़ा पर नहीं तो सुकरी लेशो और सिखवाडी ने मुक ली और बीजा जी उसे पती उठ्यो और चा बनाओ नहीं तो अने आने के वू नहीं तो सुकरी लेशो कि जाते बनावी लेश आपणा बद्धा तो आवाज होएश अ जेटला आपन भए भए नो विचार जेटलो खतरनाक होएशे ने इटले खरेखर परिश्थिती ती ओ एटली खराब न थी होते पन दुखनो विच सर्व भएव माथी मुक्ती भागवजी करें सर्व भए माथी मुक्ती मोटा भागना लोको दुनिया माथी मरी ने जाए और भागवज सिखवाडे चे के मरी ने दुनिया माथी न जाओ जीवी ने दुनिया माथी जाओ जीवन नो उड़कार लईने दुनिया मा थी जई हाँ, हमें जीवी ने जई रहाज मरी ने नहीं मरी ने तो बधाये मरने से सब जग डरे मेरे मन आनंद मरने हीते पाई ये पूरण परमान वीजा माटे मृत्यू बले दुखनू कारण होए वैश्णों माटे तो मृत्यू पण महत्सव छे प्रभुने मडवानू एक बहानू छे मरी ने दुनिया मा थी नथी जवू जीवी ने जवू जीवन नो आनंद लही ने जवानू छे वार्ता मा तो नथी आउतो बला माजी नो प्रसंग अष्टपदी नो काल लेवा आवे ने माजी पाचा फेरवे कि अमना तो नंद मौत्सव नो दिवस्च आ सेवाकरी ने पच्छी आवीज पाचो जा यमदूतने पाचो मुगले आठ वार काल ने पाचो मुगले आने पची तो कालना मस्तक पर पग मुखी ने पदारे अरे जैने विठल नात विचारे रे तैने प्रगट पदारत चारे रे यमते शिर धनुष नसा दे रे एवो मारग श्री वल्लब वर्नो जा नहीं प्रवेश विदिहर्म आ महा प्रवुजी नो मारग ये वोश है येने काल औने कर्म पन जैने बाधा करी शकता नचे सर्व भयो माती भागवजी मुक्ति अपावे मानस ने त्रण भय लागे ला चें संतों कहे एक दुख नो भय बिजो दुष कर्म नो भय आने त्रीजो दुष संग नो भय अत्रण भय मानस ने कोई पन मानस ने दुख जोईतू न थे आने दुख नो भए बद्धा ने चे के जीवन मा दुख आवश्रे तो आने दुख ने दूर करवा माटे आपडे सुख भेगू करिये चे सुख ने वापरता न थे सुखना समय सुखी थता नधी कारण दुखना समय काम लाखश दुखनो भय माना स्मुष्ल दुश संग नो भय छे खोटो संग मळएता दुखा कई केऊ न थे जाए क्या भव बगड़ी जाए भय राखवो होए तो दुखनो भय न राखो पापनो भहरा कारण के दुख पापने कारणे आवे जो भगवाननी व्यवस्ता के वीच है आपने बद्दाज पैसा भेगा करवा माटे पाप करिये पैसा भेगा करवा माटे पाप करिये पर मरी जाए तो पैसा यहां रही जाए पाप बदा भेगा प्रभुनी व्यवस्थाज के वी से पैसा माटे पाप करिये पर मरी जी ये तो पैसा बदार रही जाए अन करेला आप करमों पाप बद्धा देगा साउधान रेलू डर्वू होए तो पाप थी डरो अपराध थी डरो सिदो सिदो इसा अप छे सुख जोई तू होई तो पुण्ने करो अन दुख जोई तू होई तो पाप करो अपना बदा इन तकलिफे चे के लीमडाना बीजवावाच अन राजोईन बेटे के आमा आमबो क्यारे आवे क्यारे आवे बीजवावी ये लीमडाना अने राजोई आमबानी तो संभव नुखे एं पाप वावियू छे तो दुख जुगुवान नुखे पुण्य वावियू छे तो सुख उगुवान नुखे अने कल्यूग मां तो भगवान एटली अनुखुडता करीधी देशे। पाप विचारो ने तो एनुख फळ नी मढ़िए। करशो तो फळ मली पुन्ये तो कल्यूग मां विचार शो ने तो ए फळ मली जेशे। अने नुक प्रमानसु आपड़ी राखेली मानता हो आपड़ी मानता हो राखिये ने बस आटलू कारे थे जाए ने गिर्राद बावातारी परिक्रमा करवावी इस्तन चपनबोग आरोगावी इल्ले आजी चपनबोग करयो नथी पन पुण्य विचारिव छे तो ये ठाकु पाप विचारशो तो फढ़नी मढ़े करशो त्यारे फढ़ मढ़से अन्य पुण्य तो खाली विचारी पन लेशो ने तो ये कलियुग मेनू फढ़ मढ़से तो येल्ल हमेशा सारू विचार भए राखो होय तो पापों नो भए राखो कि आ हाथी कोईने उपाडी बले पाडवा माटे तो हातना वपाए सावधान रहो तो पांच फढ़ बतावया भागवजी मा त्रण भाषा छे समाधी भाषा लौकिक भाषा और परमत भाषा महा प्रवजी बतावे कि आत्रण प्रकारनी भाषा भागवजी मा छे अड़ार अजार श्लोक छे पन अड़ार सम्तिंग तो शे अड़ार अजार नहीं था एनि चर्चा पसी क्यारेक लेशो पन अड़ार अजार श्लोकों कई रिते भागवजी मा त्रण सो पातरी सद्ध्याय भगवान ना रोम रोम छे केक अक्षर आओ भागवजी ना महात्मे मा प्रवेश करिए तो फकन्दों ने मंगला चर्ण तो छ अध्यायमा मंगला चरन करे juicy अट्मे मतावा या च अध्याय इतला माटे के भगवान धनवान Griffin जैनी पासे धन छे दनवानमार तो जैनी पासे भग छे भगवान oui. तो भग को ने केवाई एश्वर्य, वीर्य, यश, श्री, ज्यान ने वेराग्य आ छो धर्मों ने भग केवाई आ भगवान आ छो धर्म वाड़ा छे इटले इमने भगवान केवाई तो छो गुण, छो धर्म भगवान माँ छे थो आध दरेक ने एक एक महाथ में कईूं एृरण ब्हाव ध्रड था इटला माते करनके भक्ती नी व्याख्याजे करवा मावी महात्म ग्यान पुरवस्तु सुध्रढ ह सर्वतो दिकस्ने हो इती हुआ भक्ती बक्ती कौने कहवाए किर्टन करिये बक्ती पाठ करिये बक्ती सेवा करिये बक्ती बक्ती एटले शू तेनी व्याख्या व्याज जी बतावे के महत्म ज्यान पुर्वस्तु महत्म ज्यान पुर्वक सुद्रड अन सर्वती अधिक स्ने एनू नाम भक्ती तो सवती पहला प्रभुनू महत्म ज्यान जानवानू गे भगवान कौन छे मुझे नी सेवा करी रहो चुए कौन छे भगवान ने नी समझो ने तो क्यारेक एमना मा अभावाव शे प्रभुनी लीला ने प्रभुना स्वभाव ने प्रभुना स्वरूप ने अत्रणे ने समझो तो बक्ती द्रड था